तो आपको करना क्या है ध्यान से दिखें, मैं आपको तीनी स्ट्रेप में बता रहा हूं वन टू थ्री उसके बाद मार ये दुस्मन को दोस्तों आप दुस्मन को ऐसा मार ये ताकि दुस्मन हॉस्पीटल चल जाए और दुस्मन जब हॉस्पीटल से आए तो आपका नाम जरूर ले, यार किससे हम मार खाली है थे, दुस्मन सोचे भाई, दोस्तों मार ये पूरा पावर से भाई, दुस्मन घायल होना चाहिए, हेलो फ्रेंज, वेलकम डुमार यूटूब चैनल, मेरा नमे सहाब उतिन, दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, अगर दुस्मन आपका कॉलर पकर ले इस तरह से, पूरा पावर से भाई, रोट फाइट में, तो आप क्या करेंगे उस टाइम, मैं आपको ब पीच में, स्किप नहीं किजेगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, दोस्तों वीडियो को कर दीजे, लाइक नहीं, तो आप से पहले कोई और कर देगा, तो भाई, ज्यादा समय नहीं लेते हुए, चलिये, शुरू करते हैं, दोस्तों, रोट फाइट में कर दूसमन, आपका कॉलर पूरा पावर से पकर ले भाई, इस तरह से, इस तरह से पूरा पावर से पकर ले भाई, तब आप उस टाइम क्या करेंगे, दोस्तों, मैं आपको सिखाऊंगा, बहुत ही सिंपल तरीके से, आप उस टाइम क्या करें दोस्तो ये मेरा कॉलर पकड़ेंगे और मैं आपको करके दिखाऊंगा पहले कैसा दिखता है उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा step by step ताकि आप घर पर ही practice कर सकें बहुत ही अच्छे तरीके से तो दोस्तो देखिए ध्यान से इस तरह से अगर दुस्मन आपका कॉलर के लिए नहीं बोलना है क्योंकि भाई प्यार से अगर बोलिएगा चोड़ने के लिए तो दुस्मन जिंदगी में नहीं चोड़ने वाला है तो भाई उनको बोलिए ही नहीं चोड़ने के लिए कि भाईया मेरा चोड़ दीजिए आपको नहीं बोलना है तो दोस्तो आपको करना क्या है उश टाइम मैं आपको बता रहा हूँ यह बला जो hand है आपका यह बला hand इस तरह से दुस्मन के hand को पकड़े दिख्यान से पहले मैं आपको सुलो करके दिखा रहा हूँ उसके बाद मैं आपको सिखाओंगा अच्छे तरीके से देखिए अभी भी आप सीख रहे हैं भाई देखिए मैं शुलो दिका रहा था कि आप सीख सके उसके लुए फास्ट भी दिखाऊंगा इस तरह से हैंड पकड़े लिजे दुसमन का इस तरह से घुमा दीजिए उसके बाद यहां लाईए और उसके बाद यहां लाईए और उसके बाद दुसमन को पटक दीजिए इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं दुसमन कहा है देखिए दुसमन यहां है उसके बाद देखिए दुस्मन मेरे अंदर में भाई देखिए पूरा मेरे अंदर में कोई दिकत नहीं भाई उसके बाद दुस्मन को फेस पर मारिए जितना मार सकते भाई आपके मन में जितना आए उतना मारिए दोस्तों मैं आपको फिर से करके दिखा रहा हूं कैसा दिखता है आप नहीं समझ बोलता हूँ ये बात तो आपको करना क्या है इस हैंड से दुस्मन के हैंड को इस तरह से घुमाना है और यहां मारना है दुसरे हैंड से इस तरह रहेगा आपका मोमेंट हैंड का तो इस तरह मारने के बाद आपको करना क्या है इस हैंड को खोल देना है इस तरह से खोलने के बाद नीचे से लेके जाना है हैंड को इस तरह से देखिए इस तरह से लेके जाना है और दुस्मन के गला को पकड़ लेना है इस तरह से उसके बाद दुस्मन को इस तरह करके मारिए और दुस्मन को गिरा दीजिए ठीक है भाई उसके बाद मारिए भाई फिर आपके अंदर मेरे अंदर में है दूसमन के मार के भाई ब्यूरा कर दीजिए ताकि Subman होस्पीटल जाए और होस्पीटल से जवाए तो आपका नाम जरूर ले तो दोस्तों मैं आपको फिर से करके Greeks खिक तो आपको दुस्मन आपको फाष करके दिखाओंगा कैसा दिखता है, ध्यान से देखिए, अगर दुसमन आपको इस तरह से पकड़े पूरा पावर से भाई, तो आपको करना क्या है, ध्यान से देखिए, मैं आपको 3 step में बता रहा हूँ, 1, 2, 3 उसके बाद मारिए दुस्मन को दोस्तो आप दुस्मन को ऐसा मारिए ताकि दुस्मन होस्पीटल चल जाए और दुस्मन जब होस्पीटल से आए तो आपका नाम जरूर ले यार किसे हम मार खाली है दुस्मन सोचे भाई दोस्तो मारिए पूरा पावर से भाई दुस्मन घाय होना चाहिए दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों मैं इसी तरह से कराटे मार्शल चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके आप तक सबसे पहले दोस्तों फिर मिलते कल एक नए वीडियो में तो आज के लिए इतना ही जय हिंद जय भारत